Last time Jasu and Tashu अपने नाना नानी के घर गए थे, तब मैं और चंकी night out के लिए बाहर गए थे। वो वीडियो तो आपने देखा ही होगा, पर साथ में जासू और ताशु ने भी वो वीडियो देखा। तब भी से जासू एंड ताशु का मेरे और चंकी के साथ झगड़ा हो गया कि हम दोनों को छोड़ के night out के लिए अकेले गए ही क्यों। और बहुत हीटेड आर्ग्यूमेंट के बाद मैंने और चंकी ने दोनों बच्चों को मना लिया, बट इन रिटर्न दोनों बच्चों ने हमसे प्रॉमिस दिया कि एक बार हम सब फिर night out के लिए बाहर जाएंगे। सो, वो प्रॉमिस हमने कल रात यानी कि सैटरडे नाइट पूरा किया। काफी दिन हो गए थे, बच्चों को बाहर घुमाने नहीं लेके गए थे। सो we decide कि इस सैटरडे को चलते हैं बच्चों को घुमाने के लिए। अब बच्चे साथ में हैं, सो पूरी रात या लेट नाइट तक बाहर घूम नहीं सकते थे। सो हमने डिसाइड किया कि हम शाम को ही जल्दी निकल जाएंगे और रात को लेटली 11 से 12 बजे तक वापस आ जाएंगे। ओके, फाइव स्पॉट है हमारी night out के लिए। फर्स्टली Shanidev mandir एट शाहीबाग, फिर Hanuman camp Airport, फिर Manek chowk and last spot है आप सबके लिए सरप्राइज है। तो अब निकल गए हमारे फर्स्ट स्पॉट यानी कि Shanidev mandir की तरफ। ठंडी बहुत है, सो हम चारों ने जैकेट पहने हैं और ट्रैफिक के बारे में बात करने का कोई मतलब ही नहीं है। सीरियसली यार, कभी-कभी ट्रैफिक में इतना इरिटेशन होता है कि घर से निकलने की जगह घर पे ही एंजॉय कर लेते। बट स्टिल हम ठहरे रोमर्स, ये ट्रैफिक हमें कहाँ रोक सकता था। घूमना फिरना हम चारों के खून में है। ओके, तो हम पहुंच गए हैं Shanidev mandir और हम सही टाइम पे पहुंचे हैं। आरती जस्ट स्टार्ट हो रही थी, लाइन बहुत ही लंबी थी, सो हमने वेट किया, फिर आरती का आनंद लिया, Shanidev के आशीर्वाद लिए। Shanidev के दर्शन करने के बाद हम निकल गए Hanuman camp की तरफ। Hanuman camp गए हुए हमें ऑलमोस्ट चार साल हो गए हैं। मेरी सेकेंड प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद से हम Hanuman camp आ ही नहीं पाए थे। सो फाइनली ये लंबा इंतजार कल खत्म हुआ और हम आ गए हैं श्री Hanuman camp. एक्चुअल में Hanuman camp आर्मी के टेरिटरी में है, सो एंटर होने से पहले गेट पे हम सबकी चेकिंग होती है। वैलिड आईडी कार्ड दिखाने के बाद ही हमें एंट्री मिलती है। मेन गेट से मंदिर अराउंड 500 मीटर की दूरी पे है। हमें चल के जाना होता है और जो लोग चल नहीं सकते किसी की बीमारी या उम्र के कारण, उनके लिए एक छोटी सी ओपन ट्रांसपोर्टर कार है। लो अब आ गए हम मंदिर। चंकी गया जेंट्स की लाइन में और हम तीनों गए लेडीज की लाइन में। आप सब भी दर्शन कर लीजिए हनुमान जी के। यहाँ आने वाला हर हनुमान भक्त मानता है कि यहाँ हनुमान जी साक्षात हैं, यानी आपको हनुमान जी की प्रेजेंस फील होती है। सच्चे मन से अगर आप प्रार्थना करो तो आपकी हर तकलीफ दूर होती है, इसीलिए तो इन्हें संकट मोचन भी कहते हैं। सो बाहर निकल के हमने लिए थोड़े से फोटोज।
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय
मंदिर से बाहर आते ही जासवी क्यूरियसली पूछने लगी कि अब हम कहाँ जा रहे हैं, बट ये नेक्स्ट स्टॉप दोनों बच्चों के लिए सरप्राइज था। सो हमने कुछ बताया नहीं। जासू और ताशु ने बहुत ही दिमाग खाया पर हमने बताया ही नहीं। फिर सडनली रास्ते पे एक साइड में एक्टिवा खड़ी करके वहां हम लोग खड़े रहे। दोनों बच्चे कंफ्यूज हो गए कि हम यहाँ आखिर कर क्या रहे हैं। एंड तभी हमारा सरप्राइज स्लोली रिवील हुआ। प्लेन दूर से आया और रनवे पे लैंड हुआ और ये सीन देखते दोनों बच्चे बहुत ही खुश हो गए। दोनों ऐसे चिल्ला रहे थे जैसे फ्लाइट उड़ा रहा पायलट उनका मामा हो। चौक सपाट पहले हम साइड रनवे से फ्लाइट को लैंड करते देखा, फिर हम थोड़ा आगे गए। वहां पे ऑलमोस्ट 15 मिनट इंतजार किया। एक तो ठंड भी इतनी लग रही थी और भूख भी लग रही थी, पर प्लेन आ ही नहीं रहा था। एंड सडनली प्लेन आया जो बिल्कुल हमारी ऊपर से गया। सच में ये सीन देख के मैं भी काफी थ्रिल हो गई थी। और फिर मैंने दोनों बच्चों से रिक्वेस्ट किया कि बस अब चलो, भूख लगी है, एंड दोनों बच्चे मान गए। फिर वहां से हम निकले Manek chok की तरफ। हमारे ड्राइवर ने लॉन्ग रूट ले लिया था, सो चार किलोमीटर का डिस्टेंस सात किलोमीटर का डिस्टेंस हो गया। बट फाइनली चंकी ने हमें जल्दी Manek chok पहुंचा दिया। Manek chok की भीड़ देख के लगा कि यार हम सब अहमदाबादियों में एक बात कॉमन है, हम सब खाने पीने के इतने शौकीन हैं कि अगर कोई हमको रात तीन बजे भी कहे कि चलो बाहर खाना खाने चलते हैं तो कोई मना नहीं करेगा। इतनी भीड़ में हमें ये स्टैंडिंग डाइनिंग टेबल मिल गया। हमने दो पुलाव ऑर्डर किया और जैसे ही पुलाव आया कि हम चारों टूट पड़े। कोई आपस में बात ही नहीं कर रहा था। पेट थोड़ा भरने के बाद हमने लिए थोड़े वीडियो क्लिप्स और निकले बाहर की तरफ। और बीच में मुझे ये दिख गया ऑर्नामेंट शॉप। मैंने बस चंकी की ओर देख एक मासूम सा चेहरा बनाया और वो समझ गया। तो अब Manek chok में पेट पूजा करने के बाद हम जा रहे हैं अपनी लिस्ट के आखिरी स्पॉट पे। इतना घूमने के बाद सब थक गए थे, स्पेशली kids. घूमने की इच्छा बहुत थी बट बॉडी में एनर्जी नहीं थी। सो बॉडी की एनर्जी बढ़ाने के लिए चंकी लेके गए एक special juice पिलाने के लिए। ठंडी की सीजन में I suggest कि आप सबको भी ये जूस पीना ही चाहिए, सेहत के लिए काफी अच्छा होता है। सो फाइनली हम पहुंच गए लास्ट स्पॉट पे। ये जगह है नेहरू नगर सर्कल एंड पांजरापोल चार रास्ता के बीच में। ये अंकल डेली शाम से खजूर मिल्क special मसाले के साथ बेचते हैं। इनका कोई special मसाला होता है जो ठंडी के सीजन में अच्छा होता है। आप जूस शुगर या वलियारी के साथ ले सकते हैं। जूस में आपको ऑप्शन मिलेगा ठंडा या गर्म, बट ठंडी की सीजन में गर्म ही पीना चाहिए। इनका खजूर मिल्क बहुत ही फेमस है कि इनके बारे में एक आर्टिकल न्यूज़पेपर में भी आया था।
सो फाइनली हम सबने जूस का मजा लिया और फिर जूस खत्म करने के बाद हम सबको सिर्फ अपना बेड, तकिया एंड कंबल ही नजर आ रहा था। सो फाइनली हमारा night out रोमिंग खत्म हुआ, बच्चे भी थक गए थे, सो हम घर की ओर निकल गए। हम फिर से ऐसा कोई रोमिंग प्लान करेंगे और आप सबसे फिर कनेक्ट होंगे। तब तक के लिए bye bye, see you soon. जय श्री कृष्ण, जय जिनेंद्र।